Hello friends, welcome to our YouTube channel teaching exam overload. दोस्तों, आज के सेशन के अंतर्गत आपकी जो CTET DECEMBER 2024 की क्लास है, साथ ही D triple S B, K V S, P R T जो होता है और B P S C T R E four point O में जहाँ भी एस एस टी का सेक्शन पूछा जाता है, जहाँ भी NCERT का वेटेज है, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। इसमें आज हम क्लास 6 NCERT History के चैप्टर नंबर 5 को पढ़ेंगे, जिसका नाम है राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य। आज का टॉपिक क्या है? राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य, जो कि क्लास 6 NCERT का चैप्टर नंबर 5 है। चलिए फिर सेशन को शुरू करने से पहले हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए देखते हैं इसमें पहला पॉइंट क्या है। पहला पॉइंट दिया गया है वर्ण के बारे में। देखते हैं वर्ण, जिसका अर्थ ऋग्वैदिक काल में बहुत अलग-अलग था, रंग के लिए भी प्रयोग होता था, वर्ण जाति के लिए भी प्रयोग होता था, ठीक है। तो वर्ण कई शब्दों के लिए प्रयोग होता था। देखते हैं इस समय उत्तर भारत में खास करके गंगा यमुना क्षेत्र में कई ग्रंथ रचे गए। ऋग्वेद के बाद रचे होने के कारण इन्हें उत्तर वैदिक ग्रंथ कहा गया। तो ऋग्वेद के बाद कई, खैर तीन तो ग्रंथ ही रचे गए, तीन वेद ही रचे गए, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। उसके बाद कई ब्राह्मण ग्रंथ रचे गए, ठीक है। तो ये सब क्या है कि ऋग्वेद के बाद रचे होने के कारण क्या हुआ, वैदिक ग्रंथ उत्तर वैदिक ग्रंथ कहलाए। इनके अंतर्गत सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद तथा उपनिषद आदि आएंगे। पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान और उनमें संपादन की विधियां बताई गई हैं और इनमें सामाजिक नियमों के भी बारे में बताया गया है। तो इसमें बताया गया है, इतनी चीज़ बताई गई थी। आगे देखते हैं, उस समय समाज में कई समूह था। तो बताया जा रहा है कि जो उत्तर वैदिक काल था, मतलब कि उत्तर वैदिक कालीन का समय क्या है कि जो ऋग्वेद के बाद का जो समय है उसमें समाज कई समूहों में बटा था, जिनमें पुरोहित, कृषक, पशुपालक, व्यापारी, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले तथा जंगल में रहने वाले लोग शामिल थे। तो निम्न लोग शामिल थे। वहाँ कुछ पुरोहित तथा योद्धा वैभवशाली थे, वहीं कुछ कृषक और व्यापारी भी धनवान थे। तो इसमें धनवान की श्रेणी में कौन-कौन आते थे? पुरोहित आते थे, पुजारी, योद्धा यानी कि जो क्षत्रिय वर्ण आता था, कृषक और व्यापारी भी ये वैश्य श्रेणी में जो आ जाते थे ये भी धनवान होते थे। लेकिन पशुपालक, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले, शिकारी तथा भोजन संग्राहक क्या होते थे? निर्धन होते थे। तो इकोनॉमिक क्लास यहाँ बांट दी गई है। पुरोहित, योद्धा, कुछ कृषक और व्यापारी धनवान होते थे। दूसरी ओर पशुपालक, शिल्पकार, छोटे किसान, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले, शिकारी और भोजन संग्राहक निर्धन होते थे।
पुरोहित ने लोगों को चार वर्गों में विभाजित किया था, जिन्हें वर्ण कहा जाता था। तो पुरोहितों ने क्या किया था? लोगों को चार भागों में विभाजित, जातियों को चार भागों में बांट दिया गया था। इन्हें क्या कहा जाता था? पुरोहित कहा जाता, ओ सॉरी, पुरोहित नहीं, वर्ण कहा जाता था, जिनमें प्रत्येक वर्ण के अलग-अलग कार्य निर्धारित थे, उनके लिए अलग-अलग नियम थे, साथ ही इनकी सीमाएं भी अलग थी। ध्यान रखिएगा, इनकी लिमिटेशंस भी कुछ होती थी। पहला वर्ण कौन सा था? ब्राह्मण का था। पहला वर्ण ब्राह्मण का था और इनका काम वेदों का अध्ययन, अध्यापन और यज्ञ करना होता था। पहला वर्ण किसका था? ब्राह्मण का था और इनका काम वेदों का अध्ययन, अध्यापन करना और यज्ञ करना था, जिनके लिए उन्हें उपहार मिलता था, जिनके लिए इन्हें उपहार मिलता था। आगे देखते हैं, दूसरा स्थान शासकों का होता था, जिन्हें क्षत्रिय कहा जाता था। दूसरा स्थान किसका होता था? जिन्हें क्षत्रिय कहा जाता था। आगे देखते हैं, इनका काम क्या होता था? इनका काम युद्ध करना होता था और लोगों की रक्षा करना होता था। इनका काम क्या होता था? युद्ध करना और लोगों की रक्षा काम करना। तीसरा स्थान किसका होता था? विश्व या वैश्य इन्हें कहा जाता था। इनमें कृषक, पशुपालक और व्यापारी आते थे। क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही, दोनों को ही पूजा करने का, यहाँ पूजा लिख लीजिएगा, पूजा करने का, यज्ञ करने आदि का अधिकार प्राप्त था। यहाँ ये लिख लीजिएगा, छूट गया है। वर्णों में अंतिम स्थान शूद्रों का था। तो जो वर्ण चार भागों में विभाजित था उसमें अंतिम स्थान किसका है? शूद्रों को। इनका काम बाकी तीन वर्णों की सेवा करना था। इनका काम क्या था? बाकी तीन वर्णों की, यानी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य की सेवा करना था। इन्हें कोई अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं था। तो क्षत्रिय और वैश्य को पूजा पाठ, यज्ञ करने का, धार्मिक अनुष्ठान करने का अधिकार प्राप्त था। ब्राह्मण तो कराते ही थे, लेकिन जो शूद्र होते थे, जो चौथी श्रेणी होती थी, इनमें अनुष्ठान करने का कोई अधिकार नहीं था। प्रायः औरतों को भी शूद्र माना जाता था, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रायः औरतों को भी शूद्र की ही श्रेणी में रखा जाता था। महिलाओं को और शूद्रों को वेदों के अध्ययन का अधिकार नहीं था। ध्यान रखिएगा, ये जितनी भी स्थिति बताई जा रही है समाज की, ये ऋग्वैदिक काल की नहीं है। ध्यान रखिएगा, ये ऋग्वैदिक काल की नहीं है, ये उत्तर वैदिक काल की है। ऋग्वैदिक काल में ऐसा कुछ नहीं था। आपने पिछले ही चैप्टर में पढ़ा था कि कुछ सूक्तों की रचनाएं महिलाओं ने भी की थी, तो ऋग्वेद काल में महिलाओं की स्थिति इतनी खराब नहीं थी। ये उत्तर वैदिक कालीन की स्थिति है जहाँ महिलाओं और शूद्रों को एक समान माना जाता था और इन दोनों को वेदों को पढ़ने का अधिकार नहीं प्राप्त था। पुरोहित का मानना था कि सभी वर्ण का निर्धारण जन्म के आधार पर होता था। पुरोहितों का क्या मानना था? सभी वर्णों का निर्धारण जन्म के आधार पर होता था। उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण माता पिता की संतान ब्राह्मण ही होगी और वैश्य माता पिता की संतान वैश्य ही होगी। बाद में कुछ लोगों को अछूत भी माना जाने लगा। बाद में कुछ ऐसे लोग को भी श्रेणी में बांटा गया जिन्हें अछूत कहा जाने लगा।
इनमें कुछ शिल्पकार, शिकारी तथा भोजन संग्राहक, भोजन संग्राहक मतलब कि जो भोजन रोज इकट्ठे करने के प्रयास में कहीं ना कहीं जंगल में या कहीं मांगते रहते हैं, ये भोजन संग्राहक हो गए। साथ ही इनमें वे लोग भी आते थे जो शवों को दफनाने और जलाने का काम करते थे। इन लोगों से संपर्क अपवित्र माना जाता था। तो बाद में कुछ लोगों को अछूत माना जाने लगा। जैसे कि अभी पॉलिटी में भी आप पढ़ेंगे, महार जाति जो है, महार जाति महाराष्ट्र की अछूत जाति है। और महार महार जाति के ही कौन थे? भीमराव अंबेडकर थे। ध्यान रखिएगा, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर महार जाति के ही थे, जिन्होंने क्या था, मंदिर आंदो-, मंदिर प्रवेश आंदोलन किया था। इन्होंने क्या किया था? मंदिर प्रवेश आंदोलन किया था। पॉलिटी में आप इसको पढ़ेंगे, पॉलिटी को भी मैं NCERT में पढ़ाऊंगा, चिंता मत करिए। ज्योग्राफी को भी पढ़ाऊंगा, पॉलिटी को भी पढ़ाऊंगा। कई लोगों ने ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार करने से मना कर दिया। तो कई लोगों ने ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया, जिसके कारण क्या हुआ कि आगे चल के देखेंगे आप और भी धर्म उत्पन्न होंगे, जैसे कि बौद्ध धर्म होगा, इन्हीं सब कारणों से हुआ था। जैन धर्म भी ऐसे ही हो जाएगा, ठीक है। कुछ राजा स्वयं को पुरोहित से श्रेष्ठ मानते थे। कुछ राजा जो होते थे वे पुरोहितों, पुरोहितों से भी श्रेष्ठ अपने आप को समझते थे। कुछ लोग जन्म के आधार पर वर्ण निर्धारण सही नहीं मानते थे। तो ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। कुछ समय ऐसे भी लोग होते थे। इसके अतिरिक्त कुछ लोग व्यवसाय के आधार पर लोगों, लोगों के बीच के भेदभाव को उचित नहीं समझते थे। कुछ लोग का यह भी मानना था कि व्यवसाय अगर कोई शिल्पकार है तो उसके साथ अलग तरीके से व्यवहार होगा, और कोई अगर शव को दफनाने वाला है या शव को जलाने वाला है उसके साथ अलग व्यवहार होगा, या उचित नहीं है। जबकि कुछ लोग चाहते थे कि अनुष्ठान संपन्न करने का अधिकार सबको हो। कुछ लोग का मानना क्या था कि वेदों को पढ़ने की अनुमति सबकी हो, ठीक है, चा-, चाहे वो महिलाएं हो चाहे शूद्र हो, और धार्मिक अनुष्ठान, यज्ञ, कर्मकांड आदि करने का अधिकार सबको हो। कई लोगों ने इन सब चीज़ों की आलोचना की। इस उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर क्षेत्र जैसे कई इलाकों में सामाजिक आर्थिक समा-, समानता बहुत कम थी। यहाँ पुरोहितों का प्रभाव भी बहुत सीमित था। तो किस क्षेत्र में? नॉर्थ ईस्ट की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा। कहा कि पूर्वोत्तर जो क्षेत्र था, जो बंगाल से लेके ये वाला क्षेत्र था, ठीक है, यहाँ क्या था कि सामाजिक और आर्थिक असमानता बहुत कम थी और पुरोहितों का प्रभाव भी बहुत सीमित था। अब जनपद देखते हैं, अगला टॉपिक। जनपद क्या था? महायज्ञ को करने वाले राजा अब जन राजा ना होकर जनपदों के राजा माने जाने लगे। तो जो महायज्ञ करने वाले राजा होते थे, जैसे कि राजसूय यज्ञ हो गया, अश्वमेध यज्ञ हो गया, हिरण्यगर्भ यज्ञ होता था, ये तो एक विशेष प्रकार का यज्ञ था। इसमें क्या होता था कि अगर कोई ब्राह्मण, अगर कोई ब्राह्मण जन्म से ब्राह्मण है, लेकिन अगर उसे सत्ता प्राप्त करनी है तो उसे कौन सा यज्ञ करना पड़ेगा? पूछा जाता है हिरण्यगर्भ यज्ञ करना पड़ेगा। उसे कौन सा यज्ञ करना पड़ेगा? हिरण्यगर्भ। अगर वो यज्ञ कर रहा है तो भले ही जन्म से ब्राह्मण है, लेकिन क्षत्रित्व को प्राप्त कर लेगा और वो शासन कर सकता है। तो ये कुछ विशेष यज्ञ करके राजा अब जन का राजा ना होके महाजनपदों के, सॉरी जनपद के राजा हो गए। बाद में कई जनपद जब विशाल एरिया हो जाता था तो इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा था। जनपद का शाब्दिक अर्थ होता है जन के बसने की जगह। अब जनपद के बारे में, अब महाजनपद अगर आगा आएगा तो चलिए महाजनपद के बारे में देख लेते हैं। महाजनपद क्या होगा?
जब जनपद बड़ा हो जाएगा एरिया में तो महाजनपद होगा। इनकी संख्या कितनी मानी जाती है? सोलह। इनके सोर्स कौन से हैं? सोलह कहाँ कहाँ लिखा गया है? पहली बात तो अंगुत्तर निकाय में लिखा गया है। कहाँ कहाँ लिखा गया है? अंगुत्तर निकाय में लिखा गया। अंगुत्तर निकाय क्या है? बौद्ध धर्म का ग्रंथ है। इसको नोट कर लीजिएगा। ये सब कहीं NCERT में नहीं दिया गया है, तो जो बाहर से प्रश्न आते हैं इसको नोट करिए कि महाजनपदों की संख्या सोलह थी। ये कहाँ बताया गया है? बौद्ध धर्म के ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में बताया गया है। अब दूसरा प्रश्न बनता है कि और कहाँ बताया गया है? तो भगवती सूत्र में बताया गया है। कहाँ बताया गया है? भगवती सूत्र में बताया गया है। भगवती सूत्र नामक पुस्तक में बताया गया है। भगवती सूत्र क्या है? जैन धर्म की पुस्तक है। भगवती सूत्र क्या है? जैन धर्म की पुस्तक है। ठीक है, अब एक और अन्य पॉइंट बनता है कि सोलह महाजनपदों में उत्तर प्रदेश में कितने महाजनपद थे? आठ थे। कितने थे? आठ थे। सबसे शक्तिशाली पूछा जाएगा कौन सा हो जाएगा? मगध हो जाएगा। सबसे शक्तिशाली कौन सा हो जाएगा? मगध हो जाएगा, जो आधुनिक बिहार पड़ता है, पटना आदि का क्षेत्र, यही मगध था, सबसे शक्तिशाली यही हो जाएगा। ठीक है, दक्षिण भारत में कितना था? एक था। दक्षिण भारत में कितना था? एक था। इसको भी नोट कर लीजिए। महाजनपद से बस इतने प्रश्न बन सकते हैं। महा अब और एक और प्रश्न बन सकता है कि महाजनपद में जो पहला वंश आया था वो कौन सा था? तो हर्यक वंश था। ठीक है, हर्यक वंश था। महाजनपद में हर्यक वंश सबसे पहला था, इसको ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, पुरातत्वविदों ने इन जनपदों को कई बस्तियों की खुदाई की है। दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के आसपास हस्तिनापुर और एटा के पास अतरंजी खेड़ा इनमें प्रमुख है। तो कुछ जनपदों की खुदाई की गई है, जैसे कि दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर ये भी था, और अतरंजी खेड़ा, ये सब क्या थे? जनपद थे। अभी महाजनपद की बात नहीं हो रही है, ध्यान रखिएगा। खुदाई से पता चला है कि लोग झोपड़ियों में रहते थे। तो जनपदों की बात में बताया जा रहा है, खुदाई से पता चलता है कि लोग झोपड़ियों में रहते थे और मवेशी तथा अन्य जानवरों को पालते थे, और मवेशी तथा अन्य जानवरों को पालते थे। ये चावल, गेहूं, धान, जौ, दाल, गन्ना, तिल तथा सरसों जैसी फसलें उगाते थे। मतलब कि अब लगभग सभी फसल उगाना प्रारंभ हो गया था। आप शुरू में देखे होंगे कि प्रमुख फसल आपको पढ़ाया जाता होगा ना। अब सिंधु घाटी सभ्यता में यव हो गई थी प्रमुख फसल ना, क्या थी? यव, जिसे जौ कहा जाता था, वो प्रमुख फसल थी। इसका नाम क्या था? औनकी, इसको शायद औनिका नाम से भी कहा जाता था। ठीक है, लेकिन अब जैसे जैसे विकास हो रहा है, अब क्या हो रहा है कि सारी तरह की फसलें उगाई जाने लगी हैं। लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे, इनमें कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। ठीक है, लोग मिट्टी के भी बर्तन बनाते थे और इनमें कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। इन पुरास्थलों में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं। इन पुरास्थलों में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्रित धूसर पात्र कहा गया है। अब चित्रित धूसर पात्र कहने का अर्थ क्या है कि धूसर रंग का पात्र होता था, उस पर कुछ चित्र बने होते थे। जैसा कि इनके नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई है और ये आमतौर पर सरल रेखाओं तथा ज्यामितीय आकृतियों के रूप में होती थी। ठीक है, आगे देखते हैं महाजनपद के बारे में जो मैं इतना समझाया, अब आ गया है। करीब 2500 साल पहले, नोट ये, ये इसको ध्यान रखिएगा, करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए और अधिक महत्वपूर्ण हो गए मतलब कि यहाँ के जो शासक हैं वो अधिक शक्तिशाली हो गए। अधिक शक्तिशाली हो से, होने से क्या हुआ कि इन्होंने ज़मीनें ज़्यादा कब्जा कर ली तो ये महाजनपद कहलाने लगे। मानचित्र चार में कुछ महाजनपदों को दिखाया गया है, तो मानचित्र चार चलिए देख लेते हैं। कुछ महाजनपद दिखाया गया, देख लीजिए। पहली बात प्रश्न बनता है कि दक्षिण भारत का एकमात्र कौन सा है? दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद कौन सा हो जाएगा? अस्मक हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद कौन सा हो जाएगा? अस्मक हो जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण कौन सा हो जाएगा? मगध हो जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण कौन सा हो जाएगा? मगध हो जाएगा। इसको नोट रखिएगा। और एक प्रश्न बनता है कि गणतंत्र शासन किसमें थी? वज्ज में थी। गणतंत्र शासन अभी आप इसी शायद चैप्टर में पढ़ेंगे। वज्ज में क्या था? गणतंत्र शासन था वज्जी मल्ल में, वज्जी में, लेकिन पूरी तरीके से गणतंत्र शासन था, मतलब कि प्रजा का शासन उस समय होता था, ठीक है। और आप पूछेंगे कि कंबोज और गांधार क्या हो गया? ये अफगानिस्तान में है। ये कहाँ है? अफगानिस्तान में। आज के अफगानिस्तान में ये पढ़ते हैं कंबोज और गांधार, इसको ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो ये कुछ प्रमुख महाजनपद हो जाएंगे। कोसल, उत्तर प्रदेश कोसल नगरी, जहाँ जो आज का ये अयोध्या वाला क्षेत्र हो जाता है, ये कोसल नगरी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, काशी हो गया, ये अंग मगध अवंती दिखाया गया है, पांचाल हो गया, सूरसेन मथुरा, सूरसेन क्या है? मथुरा, इसकी राजधानी होती थी। देख लेते हैं, अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी, अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होगी। कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी, मतलब कि लगभग राजधानियों में क्या था, किलेबंदी, मतलब कि बॉर्डर बनाया गया था कि अगर हमला हो तो हमारे पास बचाव करने के लिए समय हो और उसका प्रत्युत्तर देने का समय हो। कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी, अर्थात इनके चारों ओर लकड़ी, ईंट या पत्थर की ऊंची दीवारें बनाई गई हैं। ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डरकर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का निर्माण किया था। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल, ऊंची और प्रभावशाली दीवार खड़ी कर अपनी समृद्धि और शक्ति को भी प्रदर्शन करते थे। तो चारों ओर जो प्राचीर था उसका दीवार बनाने का एक और उद्देश्य था कि वो अपनी शक्ति शक्ति दिखा रहे हैं लोगों को, अपनी समृद्धि दिखा रहे हैं कि हम बहुत अमीर हैं, ऐसा भी था। इस तरह से किले के अंदर रहने वाले लोग और उस क्षेत्र पर नियंत्रण भी रखना आसान होता था। तो किलेबंदी करने के कितने अब फायदे हो गए आपको? तीन। पहला क्या है? पहला ये है कि जब आपको आपको कोई दुश्मन हमला करेगा तो आपको बचाव करने का और प्रत्युत्तर करने का मौका मिलेगा। दूसरा क्या था कि आप अपनी समृद्धि दिखाते थे कि मैं इतना अमीर हूँ, मेरे पास इतना धन है, इसलिए मैंने किलेबंदी इतनी ऊंची तरीके से की है। तीसरा क्या है कि जब आप किलेबंदी कर लेंगे तो वहाँ के जो अंदर के रहने वाले लोग हैं आप उन पर शासन अच्छे ढंग से कर सकते थे। ये तीन हो गए आपके फायदे। आगे देखते हैं, अब अगला पॉइंट इसमें हो गया है कि अब राजा सेना रखने लगते थे। महाजनपद काल में क्या हो गया कि राजा एक स्थायी सेना रखने लगे थे। ध्यान रखिएगा, महाजनपद काल में क्या हो गया था, राजा स्थायी सेना रखने लगे थे। सिपाहियों को नियमित वेतन देकर पूरे साल रखा जाता था। कुछ भुगतान संभवतः आहत सिक्कों के रूप में हुआ था। आहत सिक्के मैंने आपको पढ़ाए हैं। आहत सिक्के क्या हो जाएंगे कि आहत सिक्के मतलब कि जैसे कि एक ये मान लीजिए एक टुकड़ा है, किसी भी चीज़ का पतला सा टुकड़ा होगा, इस पर किसी चीज़ की आहत कर दी जाएगी। मान लीजिए आपके पास मोहर है, जो मोहर ऐसी वाली है, मान लीजिए आपकी गोल ऐसे मोहर है, लकड़ी की होती है ना, जैसे आजकल होती है, तो आप इस पर अगर मोहर कर देंगे तो ये कैसे बन जाएगा, जैसे आपका है वो इस इस पे बन जाएगा, तो ये आहत सिक्के का ये रूप हो जाएगा। तो मतलब कि चोट करके जो सिक्के बनाए जाते थे किसी विशेष निशान के, वो क्या हो जाते थे, आहत सिक्के हो जाते थे। तो अब राजा सेना लगने लगे थे, महाजनपद काल में बहुत इंपॉर्टेंट काल पॉइंट हो जाएगा। कर भी महाजनपद काल में होता था। कर महाजनपदों के राजा विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे, इसलिए उन्हें संसाधन भी अधिक चाहते होंगे और उनकी संसाधनों की आवश्यकता भी बढ़ गई थी। इसके लिए उन्होंने कर्मचारियों को भी आवश्यकता होती थी। अतः महाजनपद के राजाओं ने लोगों द्वारा समय समय पर लाए गए उपहार पर निर्भर न रहकर अब नियमित रूप से कर वसूलने लगे थे। पहली बात तो अब जो अनियमित रूप से, मतलब कि आप मांगेंगे नहीं लेकिन कोई गिफ्ट लाएगा ले लेंगे, तो वो क्या था उस समय नजराना कहा जाता था। लेकिन कर क्या है कि नियमित रूप से आप कर लगा देंगे कि आपकी अगर उपज होगी तो आप तीस मार्च को सब लोग अपनी फसल काट के क्या करेंगे, जितना जिसका खेत है उसका पाँच परसेंट या दस परसेंट आप मेरे पास जमा करेंगे, ये क्या कर होता था। तो अब राजा कर भी लगाने लगे थे क्योंकि उनको संसाधनों की आवश्यकता होती थी। ठीक है, आगे देखते हैं। फसलों पर लगाए गए कर सबसे महत्वपूर्ण थे। फसलों पर लगाए गए कर सबसे महत्वपूर्ण थे क्योंकि अधिकांश लोग कृषक ही थे। उस समय कृषक ही अधिकांश लोग होते थे, इसलिए फसलों पर कर अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। प्रायः उपज का एक बटे छठवां हिस्सा कर के रूप में निर्धारित किया जाता था। प्रायः मतलब कि मान लीजिए आपके छः क्विंटल गेहूं हुआ है तो आप एक क्विंटल गेहूं आप राजा के पास पहुंचाएंगे, तो फसल पर लगाए गए कर प्रायः कितने होते थे, एक बटे छः होते थे। ठीक है, ये समय समय बदलता था, लेकिन उस समय महाजनपद काल में एक बटे छठवां हिस्सा ही ये निर्धारित किया गया था। इसका नाम भी एक था भाग, इसका नाम क्या था, इसको भाग कहा जाता था। कारीगर के ऊपर भी कर लगाया जाता था और इनसे ये श्रम के रूप में लेते थे। कारीगर के ऊपर जो क्रम लगाया जाता था, कर लगाया जाता था, तो उनसे क्या होता था कि आप, आपका कर क्या है कि आप हमारे यहाँ आइए और आप हमारे बीस दिन हमारे यहाँ काम कर लीजिए, आपका कर समाप्त हो जाएगा। तो श्रम के रूप में लगाया जाता था। जैसे कि एक बुनकर, लोहार या सुनार राजा के लिए एक महीने में एक दिन काम करना पड़ता है। जैसे कि एक बुनकर को किसी न किसी विशेष दिन आना ही पड़ता था, लोहार को किसी न विशेष न विशेष दिन फ्री में काम करना ही पड़ता था। ठीक है, पशुपालक कर क्या देते थे, पशुपालक का काम क्या था, जैसे कि दूध, आप, आप दूध पहुंचा दिए दीजिए, दही मट्ठा आप ले आया करिए, आपका कर यही हो जाएगा। ठीक है, तो अपने सामान के कुछ भाग पहुंचा देते थे, पशुपालक जानवरों के उत्पाद को पहुंचा दिया करते थे। व्यापारी को सामान खरीदने या बेचने पर भी कर देना पड़ता था। आखेटक और संग्राहक क्या करते थे, जैसे कि फल इकट्ठे किए हैं, कोई विशेष जड़ी बूटी इकट्ठी की है, जड़ी बूटी या लकड़ी, लकड़ी विशाल लकड़ियाँ काटी गई हैं, ठीक है, या कोई अ, अ, उस समय शिकार आदि भी होता था तो कुछ विशेष जानवर का शिकार भी किए हैं, तो वो सब आखेटक तथा संग्राहक ले जाते थे, ये कर के रूप हो जाते थे।
कृषि परिवर्तन इसमें दो बहुत इंपॉर्टेंट हुए। कृषि में परिवर्तन क्या हुआ, दो बहुत ज़्यादा हुआ। पहला परिवर्तन क्या था कि जो हल का फाल होता था अब वो लकड़ी का नहीं बनता था। लकड़ी से क्या होता था, लकड़ी सड़ जाती थी। दूसरी चीज़, लकड़ी कमज़ोर भी होती थी। तो जिस मिट्टी में उर्वरता कम होती थी, नमी कम होती थी, उसको जोतने में लकड़ी के फाल को दिक्कत होती थी। तो पहला परिवर्तन ये हुआ कि जो हल के फाल बनने लगे अब वो लोहे के बनने लगे। इससे क्या था कि जुताई बहुत आसानी से हो सकती है। इससे क्या होता है, जुताई बहुत आसानी से होने लगी, ठीक है। और अब कठोर ज़मीन को लकड़ी के फाल की तुलना में लोहे के फाल से हम आसानी से जोत सकते थे। इससे फसलों की उपज बढ़ी। दूसरा परिवर्तन क्या हुआ कि अब धान को छींट कर नहीं बोया जाता था, इसका रोपण किया जाने लगा। महाजनपद काल में दो परिवर्तन हुए। पहले लोहे के फाल बनने लगे, दूसरा क्या हुआ कि धान का रोपण करना लगा। पहले धान को छींट कर बोया जाता था जिससे बहुत ज़्यादा बीज नुकसान हो जाता था, लेकिन अब पहले धान को क्या किया जाता है, किसी एक विशेष जगह पे छींटा जाता है, फिर उसकी छोटे-छोटे पौधों को उखाड़ा जाता है, फिर उसको फिर से लगाया जाता है, यही रोपण होता है। और अब ये रोपण शुरू हो गया। इससे क्या हो गया कि अब धान के पौधे ज़्यादा परसेंटेज में जीवित होने लगे और पैदावार भी ज़्यादा होने लगी, ठीक है। लेकिन इसमें परिश्रम बहुत ज़्यादा लगता था, ठीक है। और इस काम को करने वाले कौन होते थे, दास होते थे, दासी होते थे तथा भूमिहीन खेती ही मजदूर, जिन्हें कम्मकार कहा जाता था। इसको नोट कर लीजिएगा कि कम्मा कम्मकार किसे कहते थे, तो ऐसे भूमिहीन मजदूर जो खेती खेत में काम तो करते थे लेकिन उनका खुद का खेत कोई नहीं होता था। ऐसे खेतीहर मजदूर, मत खेतीहर मजदूर मतलब खेत में काम करने वाले मजदूर, लेकिन उनके पास खुद की ज़मीन नहीं होती थी, वो दूसरे के ज़मीन पे काम करते थे और उसी में से कुछ टुकड़ा पाते थे। जैसे कि पाँच किलो गेहूं पा गए, ठीक है, आप काम कीजिए पाँच किलो गेहूं पा जाइए। ये होते थे कौन, कम्मकार। इसको नोट कर लीजिएगा, पूछ जा, पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं, अब सूक्ष्म निरीक्षण देखते हैं। दो महाजनपदों का सूक्ष्म निरीक्षण शायद देखेंगे, मगध का देखेंगे, हो सकता है वज्जी का भी इसमें दिया गया होगा जी, मगध का और वज्जी का। मगध का देखते हैं, मानचित्र चार में मगध को मैंने आपको दिखा दिया है। तो आधुनिक पाट, पाटलिपुत्र पटना वाला जो क्षेत्र है वही है। इसकी पहली राजधानी, मगध की पहली राजधानी देख लीजिए, तीन राजधानियां थी, राजगृह, पाटलिपुत्र और वैशाली। तीन राजधानियां थी, राजगृह, पाटलिपुत्र और वैशाली। पाटलिपुत्र नगर को बसाने वाला कौन था, उदयन था। इसको भी ध्यान रखिएगा, पाटलिपुत्र नगर को बसाया किसने, उदयन ने। इसको नोट कर लीजिएगा। आगे देखते हैं, लगभग 200 साल के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया। तो मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद था, ऐसा क्यों था? क्योंकि गंगा और सोन नदियों के संगम पे ये था, जिससे क्या होता था कि यातायात भी इस समय था, यातायात का केंद्र हो जाता था, जल वितरण बहुत अच्छा था और ज़मीन भी उपजाऊ हो जाती थी क्योंकि गंगा और मगध सोन नदी का जो दोआब का क्षेत्र हो जाता था, ठीक है। साथ ही मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था, जिससे क्या होता था कि हाथियों को पकड़कर प्रशिक्षित भी कर देते थे, सेना इनकी मजबूत होती थी और लकड़ियाँ भी इन्हें मिल जाती थी बहुत अच्छे से। तो ये सारे कुछ कारण थे जिससे मगध शक्तिशाली बन गया था। आगे देखते हैं, इसके अलावा इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें भी थी। इसके अलावा क्या था कि इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें भी थी और मजबूत औजार भी इससे बनाए जा सकते थे। तो ये सारी चीज़ें इसको महत्वपूर्ण बनाती हैं। मगध में दो बहुत महत्वपूर्ण शक्तिशाली शासक बने, बिंबिसार और अजातशत्रु। कौन? बिंबिसार और अजातशत्रु, ठीक है। बिंबिसार कौन था? इसका संस्थापक था हर्यक वंश का, इसको नोट कर लीजिएगा। और बिंबिसार को मार के अजातशत्रु ने गद्दी छीन ली थी। अन्य जनपदों को जीतने के लिए हर संभव साधन अपनाते थे। तो अन्य जो जनपद थे उनको जीतने के लिए हर संभव साधन अपनाते थे, चाहे वो हमला करना पड़े, चाहे विवाह की नीति अपनानी पड़े, ये सारी चीज़ें भी करते थे। महापद्मानंद नंद वंश का शासक था, एक और महत्वपूर्ण शासक था, ध्यान रखिएगा। महापद्मानंद एक और इंपॉर्टेंट शासक था, नंद वंश का शासक था। उन्होंने अपने नियंत्रण का क्षेत्र इस उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग तक फैला लिया था। बिहार में राजगृह, आधुनिक राजगीर जो आज का राजगीर है और उस समय राजगृह कहलाता था, कई सालों तक मगध की राजधानी बनी। बाद में पाटलिपुत्र जो आधुनिक पटना है उसको राजधानी बनाया गया। फिर वैशाली भी कुछ समय के लिए राजधानी बनी थी। तेईस सौ साल पहले की बात है, मेसिडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तेईस सौ साल पहले की बात है, मेसिडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। पूरी तरह सफल न होने पर भी वह मिस्र और पश्चिमी एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप में व्यास नदी के किनारे पहुंचा। व्यास नदी मतलब कि विपाशा नदी उसको कहा जाता था उस समय, ठीक है। जब उसने मगध की ओर कूच करना चाहा तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया। वे इस बात से भयभीत थे कि भारत के शासकों के पास पैदल रथ और हाथियों की बहुत बड़ी सेना थी। तो मतलब कि सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था, लेकिन जो भारत के उस समय के शासक थे, नंदवंश का शासन था उस समय। किसका शासन था? नंदवंश का शासन था। और मगध साम्राज्य के अंतर्गत नंदवंश थे और इनके पास पैदल रथ और हाथियों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, इसलिए जो सिकंदर थे इसके सैनिक डर गए थे और युद्ध लड़ने से मना कर दिए, इसलिए इसको वापस लौटना पड़ा था, व्यास नदी के किनारे से ही लौटना पड़ा था। अब वज्जी के बारे में देख लेते हैं। जैसा कि तुमने ऊपर पढ़ा, मगध एक शक्तिशाली राज्य बन गया। उसके नज़दीक ही वज्जी राज था जिसकी राजधानी वैशाली विहार थी। तो वज्जी की भी राजधानी वैशाली विहार थी। यहाँ एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गण या संघ कहते थे। यहाँ की शासन व्यवस्था क्या थी? वज्जी संघ कहा जाता था। मतलब कि यहाँ कोई एक राजा नहीं होते थे, गण या संघ में कई शासक होते थे, उसमें कई शासक होते थे और जो निर्णय लिया जाता था सबकी सहमति से लिया जाता था। कभी-कभी लोगों एक लोग एक साथ शासन करते थे जिनमें से प्रत्येक व्यक्ति राजा का। कभी-कभी कई लोग एक साथ शासन करते थे और हर एक को राजा कहा जाता था। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों को एक साथ संपन्न, मतलब कि कोई इंपॉर्टेंट काम है, यज्ञ करना है, कोई धार्मिक अनुष्ठान करना है, कोई और भी अनुष्ठान करने हैं, तो एक साथ काम करेंगे ये लोग। सभाओं में बैठकर ये बातचीत एक साथ करते थे, बहस करते थे, वाद विवाद करते थे और एकमत होने पे ही कोई निर्णय लिया जाता था, ठीक है। और ये भी तय करते थे क्या करना है क्या नहीं करना है। शत्रुओं आक्रमण से निपटने के लिए वे मिलकर चर्चाएं करते थे। स्त्रियां, दास तथा कर्मकार इन सभाओं में हिस्सा नहीं लेते थे। तो प्रश्न बनता है कि जो वज्जी संघ था उसमें कौन-कौन भाग नहीं लेता था? स्त्रियां, दास और कर्मकार जो थे, ये सभाएं जो इनमें होती थी इसमें भाग नहीं लेते थे। कर्मकार भूमिहीन खेतीहर मजदूर, इसको नोट कर लीजिएगा।
वज्जी संघ का यह वर्णन दीर्घ निकाय से लिया गया है। वज्जी संघ का कोई वर्णन देखते हैं। हाँ, ये वर्णन, इसकी बात हो रही है कि यह वर्णन किससे लिया गया है? दीर्घ निकाय से लिया गया है। चलिए देखते हैं दीर्घ निकाय क्या है। अभी मैंने ऊपर आपको बताया कि महाजनपदों के बारे में अंगुत्तर निकाय में बताया गया है ना, वो बौद्ध धर्म का है, निकाय इसमें भी आया है, ये भी क्या है, बौद्ध धर्म का ही एक ग्रंथ है, ठीक है। दीर्घ निकाय एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के कई व्याख्यान दिए गए हैं। इसमें बुद्ध के बहुत व्याख्यान दिए गए हैं, बुद्ध ने क्या क्या कहा है, और इनमें करीब तेईस सौ साल पहले लिखा गया था। आगे देखते हैं क्या कहा गया है दीर्घ निकाय में। अजातशत्रु और वज्जी के बारे में है। अजातशत्रु वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहते थे। अजातशत्रु मगध साम्राज्य के थे, वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहते थे। इन्होंने अपने मंत्री वरसकार को बुद्ध के पास सलाह लेने के लिए भेजा कि क्या मैं युद्ध यहाँ पे कर लूँ, क्या मैं यहाँ पे आक्रमण कर दूँ। बुद्ध ने वरसकार से पूछा कि क्या वज्जी की सभाएं अभी भी नियमित रूप से हो रही हैं, क्या उनमें सभी सदस्य अभी भी उपस्थित होते हैं। जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है तो उन्होंने कहा कि वज्जीवासी तब तक उन्नति करते रहेंगे जब तक वे पूर्ण और नियमित सभाएं करते रहेंगे, आपस में मिलजुल कर काम करते रहेंगे, पारंपरिक नियमों का पालन करते रहेंगे जो नियम बनाए गए हैं, बड़ों का सम्मान करेंगे, समर्थन करेंगे और उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे। वज्जी महिलाओं के साथ जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे और उन्हें बंधक नहीं बनाएंगे। तो बुद्ध ने ये सारी चीज़ें कही कि अगर ये सब करते रहेंगे, शहरों तथा गांव में चैत्यों का रख रखाव करेंगे। चैत्य क्या होते थे? चैत्य होते थे कि जो बौद्ध धर्म के लोग होते थे, बौद्ध धर्म के जो शरणार्थी होते थे, वे आठ महीने तो सिर्फ भिक्षा मांगते थे और कहीं निवास नहीं करते थे, मतलब कि कहीं भी रुक जाते थे। लेकिन जो चार महीना वर्षावास का होता था, चार महीने के वर्षावास में वो क्या करते थे कि किसी एक विशेष गुफाओं आदि में रहते थे, वही चैत्य हो जाता था। चैत्य गुफाएं भी होती थी और बनवाया भी जाता था, ठीक है। चैत्यों का रख रखाव करेंगे। विभिन्न मतावलंबी संतों का सम्मान करेंगे। मतावलंबी मतलब क्या है कि ऐसा नहीं सिर्फ बौद्धों के ही जो शरणार्थी उनका सम्मान करेंगे, बौद्धों के ही नेताओं को सम्मान करेंगे, चाहे वो हिंदू हो चाहे कोई भी हो, सभी संतों का सम्मान करेंगे और आने जाने पर उनके कोई रोक नहीं होगी कि आप हमारे यहाँ नहीं आ सकते हैं। ऐसा जब तक होगा तब तक वहाँ के लोग वृद्धि करते रहेंगे, वहाँ के लोग की जो उन्नति है वो होती ही रहेगी। अब अन्यत्र दिया गया है, देख लेते हैं। लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन संस्था की स्थापना की। क्या है कि लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन संस्था की स्थापना की जिसे प्रजातंत्र या गणतंत्र कहा गया। यह व्यवस्था लगभग 200 सालों तक चली। इसमें 30 साल से ऊपर अन्य सभी पुरुषों को पूर्ण नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे। ध्यान रखिएगा, इसमें क्या बताया गया है कि जो एथेंस में गणतंत्र था इसमें 30 साल से ऊपर सभी पुरुषों को नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे। तो किसको किसको नहीं प्राप्त थी? दास को प्राप्त नहीं थी, महिलाओं को प्राप्त नहीं थी। वहाँ एक सभा थी जो महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय लेती थी और साल भर में कम से कम चालीस बार तो इन्हें बुलाना ही था। शासन के कई पदों पर नियुक्तियां लॉटरियों द्वारा की जाती थी, ठीक है। सभी नागरिकों को सेना और नौसेना में इस सभा में भाग लेना पड़ता था। इस सभा में सभी नागरिक भाग ले सकते थे। शासन ने कई पदों पर नियुक्ति लॉटरियों द्वारा की जाती थी। सभी नागरिकों को सेना और नौसेना में फिर से आ गया है, ठीक है। तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि इसमें कुछ चीज़ प्रमुख बताई जा रही है, वो क्या है कि एथेंस में जो प्रजातंत्र था, तीस साल के सभी जो पुरुष होते थे वो क्या थे, नागरिकता प्राप्त थी, महिलाओं को प्राप्त नहीं थी, दासों को प्राप्त नहीं थी। साल भर में सभाएं होती थी, कम से कम चालीस बार सभाएं होनी ही पड़ती थी। सभी पुरुषों को जो होते थे उन्हें सेना और नौसेना में भाग लेना ही पड़ता था। शासन के जो प्रमुख प्रशासकीय पद थे उसकी नियुक्ति लॉटरियों द्वारा की जाती थी, ठीक है। औरतों को नागरिकता का दर्जा प्राप्त नहीं था। व्यापारी तथा शिल्पकार के रूप में एथेंस में रहने वाले और काम करने वाले बहुत से विदेशियों को भी नागरिकता प्राप्त नहीं थी, मतलब कि जो विदेशी लोग थे उन्हें भी नागरिकता प्राप्त नहीं थी और दासों को भी नागरिकता प्राप्त नहीं थी। चलिए फिर इसी के साथ आज के सेशन को हम समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको यह क्लास पसंद आई होगी, यह सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरह के अन्य सेशन भी देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर धन्यवाद।